स्विफ्ट नियूज इंडिया में आपका स्वागत है इस वीडियो को लाइक करें और चानल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब बटन दबाने के बाद नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें तेवारों का मौसम और मिठाईयों की मांग अपने लिए और अपनों के लिए लेकिन सावधान मुँ मिठा करने के चक्कर में कहीं लेने के देने ना पड़ जाएं तेवारों के मौसम में मिठाईयों के लिए दूद की मांग बढ़ जाती है जिसका फाइदा उठाते हैं ये मिलावट खोर दूद का दूद और पैसे का पैसा के चक्कर में ये लोग जनता की सिहत से खिलवार करने से भी नहीं चूपते आपको बताते हैं ये मिलावट खोर कैसे बनाते हैं दूद ये है शैम्पू जो नहाते वक्त काम आता है लेकिन इससे दूद भी बनता है कैसे बस देखते जाईए ये तीनों शक्स दूद बना रहे हैं इसके लिए पहले एक बड़े से बरतन में थोड़ा सा शैम्पू डाला और फिर रिफाइन डॉइल देखते ही देखते ही ये मिक्स्चर सफेद पेस्ट में बदल गया फिर इसमें मिलाया गया आधा किलो दूद इसे गाढ़ा करने के लिए चीनी का बुरादा मिलाया गया और फिर एक बाल्टी पानी लो बन गया दूद आधा किलो दूद दस कीलो में बदल गया ऐसी ही जगों से हजारों किलो नकली दूद हलवाईयों के यहां पहुँचता है और फिर इससे बनती हैं मिठाईया अब सुनिये ये लोग ये काम क्यूं करते हैं सब देखो अब एक तो नौकरी तो है इना जी और दूसरी एक और बाद अब दूद के रेट कम मिलने हैं और कैसे भी दूद हमने के बनानों शुरू करते हैं सब यहां में कम पैसा में ज़्यादा दूद बन जावाए और वाते अपना यहाय भी मिला दें दोनने मिला कर बेग दें ग्रावटी सही आ जाए और कोई पहचानी ना सके उतनों ही मावा निकले उतनों ही घीवन है को ह हम तो सब जगे ऐसी बना में और ऐसी बेग दें हाँ दिवारी पैसा बहुत ज़्यादा बड़ जावा है तो असली दूद कहां ते लाँ है अब हलवाई मांगें तो हलवाई अनको भी ऐसी दूद दे में वो तो खुद के में जी ऐसो ले आओ कहीं से भी लाओ जी दूद करो हमाई पूर्ति करो तो ऐसी पूर्ति करनी परहा यहां बच्रगों को खुद कुर्कर के बालकन को स्टूद के दूद बनाने का एक और फार्मूला है इन विलावट खोनों के पास और इन हैं इसके लिए आधा किलो दूद की भी जरूरत नहीं इजी है न जो हम आप कपड़े दूने के लिए इस्तेमाल करते हैं यहां इसका इस्तेमाल दूद बनाने के लिए हो रहा है साथ में है सिंघारे का आटा, रिफाइन डॉयल, खाने का सोडा, मिल्क पौडर, ग्लुकोज और थोड़ी सी लाइची कपड़े धोने की बाल्टी में बारी-बारी से ये सब मिलाया गया यहां इस सारे सामान को फेटने के लिए एक मशीन भी है ताकि नकली दूद को देख कर पहचाना ना जा सके ऐसे एक एक घर में हर रोज 100 किलो तक नकली और जानलेवा दूद बन कर बाजार में पहुँचता है ये सारा दूद हलवाई के हां मिठाई बनने के लिए ही नहीं जाता हमारे और आपके घरों में भी पहुँचता है चाहे बनाने से लेकर बच्चों को बिनाने तक के काम आता है लेकिन इन्हें इस सबसे क्या मतलब अपनी जेब गर्म होनी चाहिए चाहे कोई मरे या जीए आईशा मुझे बनबाते बनबाते करीब करीब पंदर बीश साल हो गए कियों ऑगे फ़ğlुला मैंने उस वक्त सीका था जब यजये डेरी वालों ने इसको बनाना फ्रूंज प्रूप लैता और मावा बुलन सहर से बनके सिधा दिल्ली जाता जिसमें जो क्याना हमें रस्ते में जितनी भी परेशानिया होती है वो सब पैसे के बल पर सौल हो जाती है वैसे तो ये काला धंदा साल भर चलता है लेकिन दिवाली के वक्त जब दूद की मांग आसमान चूरे ही होती है तब इस गोरक धंदे में और तेजी आजाती है कमाल यह है कि दूद की गुनवत्ता मापने वाली ये मशीन भी कई बार इनके आगे नाकाम हो जाती है बिना मिलावट के दूद की ग्रेविटी 26 आनी चाहिए लेकिन मिलावट इस तरह से होती है कि नकली दूद की ग्रेविटी भी 26 के आसपास होती है कभी-कभी तो 28 भी हो जाती है और अफसोस जनता समझती है कि ये तो प्योर दूद से भी प्योर है